हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सरकारी स्कूल की शिक्षक भर्ती से संबंधित जो दो नए विज्ञापन जारी हुए हैं, जहां टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ की वैकेंसी आई हुई है। यहां पर सैलरी जो है 24,200 पर मंथ और साथ में रहने की सुविधा भी जो है फ्री प्रोवाइड होगी। कस्तूरबा गांधी जो कि बालिका आवासीय विद्यालय है, ट्वेल्थ तक के स्कूल है। इसमें जो है सिलेक्शन के लिए कोई आपको फीस नहीं देनी है, ना ही कोई एग्ज़ाम रहेगा। मेरिट के बेस पर सिलेक्शन रहेगा। जितने भी आपने अभी तक जो है अंक हासिल किए हैं उसके आधार पर मेरिट निकलेगी और उसके बाद जो है सिलेक्शन होगा। इस वीडियो में हम बात करेंगे जहां 16 कस्तूरबा विद्यालय से वैकेंसी है। चलिए देख लेते हैं नोटिफिकेशन में सारी चीज़ें हम देखेंगे। एप्लीकेशन फॉर्म कैसे आप डाउनलोड कर सकते हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट में वैकेंसी आई हुई है दोनों विज्ञापन में। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं, कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी कुशीनगर से वैकेंसी जो कि 7 नवंबर को ये नोटिफिकेशन आया हुआ है। इसमें चौदह कस्तूरबा गांधी आवासीय बालिका विद्यालय में जो रिक्त पद हैं उसके आधार पर ये वैकेंसी आई है। 23 नवंबर 2024 शाम 5 बजे तक आपके एप्लीकेशन फॉर्म पहुंच जाने चाहिए। कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी रविंद्र नगर धूस पडरौना जनपद Kushinagar two seven four three zero four। तो ये उत्तर प्रदेश में है कुशीनगर। ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक जो है आप लोगों को यहीं पर मिल जाएगा, ठीक है। एड्रेस तो ये रहा, रजिस्टर पोस्ट या स्पीड पोस्ट ही यहाँ पर करना होता है। यहाँ पर जिन सब्जेक्ट में वैकेंसी है तो पूर्णकालिक शिक्षिका भाषा लैंग्वेज टीचर की वैकेंसी है, साइंस की वैकेंसी है, मैथ्स की वैकेंसी है, इंग्लिश टीचर की वैकेंसी है, सोशल साइंस की वैकेंसी है। ये तो फुल टाइम टीचर्स की वैकेंसी है जिसमें salary twenty four thousand two hundred per month रहेगी। यहाँ पर आपको ये भी देखना होगा कि किस वर्ग में ये वैकेंसी आई हुई है, ठीक है। जैसे पूर्णकालिक शिक्षिका जो लैंग्वेज टीचर की वैकेंसी है तो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए है, तो इसमें कोई भी आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर मैथ्स के लिए जो वैकेंसी है तो केवल अनुसूचित जाति का जो कैंडिडेट है वही अप्लाई कर सकते हैं। ये अगर इन नहीं आ पाते हैं, मार्क्स कम हैं, इस आधार पर रह जाते हैं, तब जो है यहाँ पर अनरिजर्व कैटेगरी के कैंडिडेट को मौका मिल जाता है। आयु सीमा जो है किसी भी सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई करें, 25 से लेकर 45 ईयर तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं। सैलरी के साथ में रहने की सुविधा तो रहेगी ही, ये मैंने आपको बता दिया। शैक्षिक योग्यता इसमें क्या मांगी गई है तो ग्रेजुएशन होनी चाहिए। ग्रेजुएशन में आपने ये सब्जेक्ट पढ़ा हो जिसके लिए आप अप्लाई करेंगे, जैसे लैंग्वेज टीचर हिंदी है, इंग्लिश है, संस्कृत है, ये ठीक है। साथ में बीएड आपका होना चाहिए, ctet या टेट पेपर टू आपका क्वालिफाई होना चाहिए। साइंस, मैथ, लैंग्वेज टीचर और इंग्लिश के लिए क्वालिफिकेशन यही है। सोशल साइंस के लिए भूगोल, इतिहास और नागरिक नागरिक शास्त्र, इनमें से एक विषय आपने ग्रेजुएशन में पढ़ा हो, बीएड ज़रूरी है और टेट या ctet पेपर टू आपका क्वालिफाई होना ज़रूरी है। अब देखिए हाफ टाइम टीचर अंशकालिक शिक्षिका में कंप्यूटर टीचर, स्काउट गाइड, शारीरिक शिक्षा, कला क्राफ्ट एवं संगीत, गृह शिल्प और लेखाकार की वैकेंसी है। अंशकालिक शिक्षिका को ये क्या पेमेंट देंगे? तो बारह हज़ार एक सौ इक्यासी रुपीज़ इनको दिए जाएंगे मंथली, लेकिन रहने की सुविधा इनको नहीं होगी। लेखाकार के लिए सैलरी जो है यहाँ देखें तेरह हज़ार छः सौ तिहत्तर है, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। स्काउट गाइड, शारीरिक शिक्षा, वीपीएड, सीपीएड, डीपीएड वाले अप्लाई कर सक कर पाएंगे इसमें स्काउट गाइड और शारीरिक शिक्षा के लिए। कंप्यूटर प्रशिक्षित स्नातक होना चाहिए केवल कंप्यूटर टीचर के लिए। कला क्राफ्ट संगीत के लिए जो है इसमें डिप्लोमा डिग्री आपका होना चाहिए। लेखाकार के लिए कॉमर्स वाले कैंडिडेट, एमएस ऑफिस पर काम करने का आपका अनुभव बस ये होना चाहिए और आपके पास कंप्यूटर का कोई भी डिप्लोमा हो या डिग्री हो। मुख्य रसोईया, सहायक रसोईया, चपरासी, चौकीदार, इनकी भी जो है वैकेंसी है तो इसमें केवल एट्थ पास ही मांगते हैं और सैलरी इसमें टेन थाउजेंड से तो कम ही होती है। ट्वेंटी फाइव से लेकर फोर्टी फाइव ईयर तक के कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो इसमें जो है कुल पंद्रह पदों पर वैकेंसी आई हुई है और पदों की संख्या घट बढ़ सकती है। आयु आपको बता दी है। अप्लाई कैसे करना है तो आप लोगों को नीचे एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा। इस एप्लीकेशन फॉर्म को आप डाउनलोड करेंगे, प्रिंट निकालेंगे, इसको अच्छे से भरना है। भरने के बाद अपने डॉक्यूमेंट की फ़ोटोकॉपी इनमें लगानी है। उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में आपको दो लिफाफे रखने हैं जिस पर फोर्टी टू फोर्टी टू रुपये के डाक टिकट लगे होने चाहिए तथा जिस पर अभ्यर्थी का नाम, पता, मोबाइल नंबर, पिन कोड स्पष्ट लिखा हो, ये भी जो आपको अटैच्ड उसमें करना है, ठीक है। तो एक तो ये विज्ञापन रहा। ऑफिशियल वेबसाइट पर आप जैसे ही जाएंगे, कुशीनगर, उत्तर प्रदेश सरकार, तो इसमें थोड़ा नीचे आएंगे, यहाँ पर व्हाट्स न्यू में आप लोगों को नज़र आ जाएगा। अगर यहाँ पर आपको नहीं दिख रहा है तो नोटिस में रिक्रूटमेंट पर क्लिक करना है, ठीक है। रिक्रूटमेंट पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को स्टार्ट डेट 11 नवंबर 2024, एंड डेट 23 नवंबर 2024, यहाँ व्यू पर क्लिक कर लेंगे और एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करने के लिए इसी के आगे जस्ट यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दिया हुआ है लिंक, ठीक है, इस पर क्लिक करना है। केवल देखना है तो बस इस पर क्लिक कर लेंगे और ये पूरा नोटिफिकेशन आपको दिखाई देगा। लास्ट में एप्लीकेशन फॉर्म है। अब चलिए दूसरा देख लेते हैं नोटिफिकेशन। ये नोटिफिकेशन जो कि फतेहपुर से आया है, व्यू पर क्लिक करना है। यहाँ पर सबसे पहले इन्होंने एप्लीकेशन फॉर्म दे दिया है।
ये जो भी वैकेंसी हैं ये समग्र शिक्षा के तहत ही जो है आती है। इसमें कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं, क्वालिफिकेशन, एज और सैलरी, ये तो सभी में समान है। इसमें पूर्णकालिक शिक्षिका मैथ्स की दो वैकेंसी हैं, एक एससी की है, एक ईडब्ल्यूएस की। पूर्णकालिक शिक्षिका सामाजिक विज्ञान की वैकेंसी है, इसमें एक वैकेंसी है और ये केवल अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए है। अंग्रेजी विषय की वैकेंसी है, ये भी अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए है। अंशकालिक शिक्षिका कंप्यूटर टीचर की जो वैकेंसी है तो कुल पाँच वैकेंसी है, सभी कैटेगरी में है। अंशकालिक शिक्षिका स्काउट गाइड एवं शारीरिक शिक्षा के लिए एक वैकेंसी है ईडब्ल्यूएस के लिए। अंशकालिक शिक्षिका कला, क्राफ्ट, संगीत, गृह शिल्प की एक वैकेंसी है। ठीक है, सैलरी, क्वालिफिकेशन वो सारी चीज़ें आपकी समान रहेंगी, जितने भी निर्देश एवं शर्तें हैं। तो कोई परीक्षा नहीं होगी, मेरिट के आधार पर जो है आपका सिलेक्शन होगा। आपके हाई स्कूल में कितने अंक हैं, इंटरमीडिएट में, ग्रेजुएशन में कितने हैं, बीएड में आपके कितने हैं, तो ये सब जो है जोड़े जाएंगे। अगर आपने पहले से काम किया है कस्तूरबा विद्यालय में या कर रहे हैं तो उसके आधार पर जैसे कि प्रत्येक पूर्ण अध्यापन वर्ष के लिए आपको दो अंक मिलेंगे, ठीक है, और अधिकतम जो है तीस अंक हो सकते हैं। इसमें एड्रेस जो है यहाँ पर है। इच्छुक अभ्यर्थी अपना आवेदन पत्र पंजीकृत डाक के माध्यम से, सिंपल पोस्ट नहीं करना है, रजिस्टर पोस्ट या स्पीड पोस्ट करना है। कार्यालय जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी Fatehpur two one two six zero one. तो दोनों ही जो है ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दिया जाएगा, ताकि आप एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड कर सकें। पूरा नोटिफिकेशन आप लोगों को दोबारा फिर से पढ़ना है। बाकी जो भी इंपॉर्टेंट बात थी वो मैंने आप लोगों को बता दी। आवेदन पत्र भरने से पहले क्या-क्या जानने ज़रूरी है। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट वैकेंसी के साथ। Thank you.